Amarnath Yatra, जम्मू से 7,800 से अधिक तीर्थयात्रियों का दसवां जत्था अमरनाथ के लिए रवाना। Amarnath Yatra दक्षिण कश्मीर के हिमालयी क्षेत्र में स्थित अमरनाथ मंदिर, अमरनाथ टेंपल के लिए 7,800 से अधिक तीर्थयात्रियों पिलग्रिम्स का दसवां जत्था बुधवार को यहां आधार शिविर से रवाना हुआ। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। रामबन में जम्मू श्रीनगर राजमार्ग के एक हिस्से के बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो जाने के कारण जम्मू आधार शिविर से तीन दिनों तक यात्रा निलंबित रहने के बाद मंगलवार दोपहर फिर शुरू हुई थी। अधिकारियों ने बताया कि 1 जुलाई से अब तक कुल एक लाख सैंतीस हजार तीन सौ तिरपन तीर्थयात्री अमरनाथ मंदिर के दर्शन कर चुके हैं। हिमालयी क्षेत्र में स्थित 3888 मीटर ऊंचे गुफा मंदिर की बासठ दिवसीय वार्षिक तीर्थयात्रा 1 जुलाई को शुरू हुई, जो 31 अगस्त तक चलेगी। उन्होंने बताया कि बुधवार तड़के तीन दशमलव एक पाँच बजे कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच तीन सौ उनतालीस वाहनों के काफिले में सात आठ सौ पाँच तीर्थयात्री यहां भगवती नगर आधार शिविर से घाटी के लिए रवाना हुए। डॉट उन्होंने बताया कि 4,677 तीर्थयात्री 207 वाहनों से पहलगाम के लिए, जबकि 3,128 तीर्थयात्रियों को लेकर 132 वाहनों का काफिला बालटाल आधार शिविर के लिए रवाना हुआ। उन्होंने बताया कि 30 जून से अब तक जम्मू आधार शिविर से छप्पन हजार तीन सौ तीन तीर्थयात्री घाटी के लिए रवाना हो चुके हैं। असम की सुनीता देवी ने कहा कि हमें खुशी है कि हमारी प्रार्थनाएं भगवान शिव ने सुनी और अपने दर पर हमें बुलाया। सुनीता जम्मू में पिछले सात दिनों से फंसे तेईस लोगों के एक समूह का हिस्सा थी। शनिवार और रविवार को हुई लगातार बारिश से राजमार्ग को बेहद नुकसान पहुंचा था। खासकर रामबन जिले में पड़ने वाला हिस्सा बेहद बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया था।